नमो नारायण मित्रों, मैं राहुलेश्वर स्वागत करता हूं आपका Bhagya Manthan में। मित्रों, आज हम ज्योतिष शास्त्र की सहायता से धनु राशि से संबंधित उन खास बातों के बारे में आपको बताएंगे जिन्हें जानने के पश्चात आप धनु राशि के जातकों को और गहराई से समझ पाएंगे और उनके साथ सामंजस्य बिठाने में आपको काफी आसानी होगी। कई बार हम अपने दिल के करीबी लोगों के स्वभाव को जानकारी के अभाव में समझ नहीं पाते और गलतफहमियों के चलते लड़ झगड़ कर उनसे दूरियां बढ़ा लेते हैं, लेकिन यह सही नहीं है। मित्रों, इस जीवन का उद्देश्य अकेले रहकर जीवन व्यतीत करना नहीं है, बल्कि साथ रहकर एक दूसरे के सुख और दुख को बांटकर जीवन व्यतीत करना है। यदि आप अपने करीबियों के गुण दोषों और उनके स्वभाव को गहराई से समझ लें तो आपके और उनके बीच कभी भी गलतफहमियों के लिए स्थान नहीं बचेगा और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। परमेश्वर ने इस सृष्टि की रचना इस प्रकार से की है कि एक जैसे दिखने वाले जीवों में भी विभिन्नताएं देखने को मिलती हैं। सभी जीव इन विभिन्नताओं के बीच एकता स्थापित कर जीवन के सभी सुख दुख मिलकर बांटकर भोगें, इसलिए हम सब एक साथ एक जगह होते हैं। एक साथ रहकर जीवन में एक साथ आगे बढ़ने के लिए हमें एक दूसरे से मजबूत संबंध और सामंजस्य स्थापित करने की आवश्यकता होती है। मजबूत संबंध और सामंजस्य स्थापित करने का मुख्य आधार अपने संबंधियों और करीबियों के गुण दोषों और स्वभाव की गहरी जानकारी से संबंधित है। आपके पास आपके करीबी लोगों के स्वभाव व गुण दोषों की जितनी सटीक जानकारी होगी, आप उतना ही मजबूती से अपने रिश्तों को संभाल पाएंगे। धनु राशि राशि चक्र में नवे स्थान पर आने वाली राशि है। इस राशि पर बृहस्पति ग्रह का आधिपत्य आता है। पंच तत्वों में यह अग्नि तत्व वाली राशि है। काल पुरुष के शरीर में धनु राशि का अधिकार क्षेत्र जांघों पर होता है। जिनके नाम का पहला अक्षर ये, यो, भा, भी, भू, धा, फा, ढा, भे होता है, उनकी धनु राशि होती है। आइए अब धनु राशि से संबंधित उन बातों को जानें जिनसे आप उन्हें बेहतर तरीके से समझ पाएं। पहला, सम्मान इनके जीवन की सबसे बड़ी जरूरत। धनु राशि के ऊपर बृहस्पति ग्रह का आधिपत्य आता है। बृहस्पति ग्रह शुद्ध आध्यात्मिक ज्ञान के कारक ग्रह हैं और सदैव जीवों को सद्मार्ग की तरफ ले जाने के लिए उनका मार्गदर्शन करते हैं।
ज्ञान का प्रतीक होने के साथ साथ बृहस्पति ग्रह को देवताओं के गुरु पद का सम्मान भी प्राप्त है और इसी कारण से बृहस्पति ग्रह के अंतर्गत आने वाली धनु राशि को भी अपने मान सम्मान की बहुत अधिक चिंता होती है। यह लोग अपने आसपास के सभी लोगों से सम्मानपूर्वक व्यवहार करते हैं, चाहे वह आयु में छोटा हो या बड़ा या फिर किसी भी वर्ग का हो। यह लोग कभी भी किसी को सम्मान देने में भेदभाव नहीं करते और बदले में यही चाहते हैं कि इनसे व्यवहार करने वाला व्यक्ति भी सम्मानपूर्वक बात करे। आप इनके कितने भी पुराने मित्र हैं या फिर कितने भी घनिष्ठ हैं, इनसे बात करते समय शब्दों का चुनाव बहुत सोच समझ कर करें, क्योंकि यह सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अपशब्द और गलत बातें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते। यह लोग जिनसे संबंध तोड़ते हैं उनमें सबसे ज़्यादा लोग वही होते हैं जिनका बात करने का लहजा गलत होता है और जो चालाकी भरी भाषा का प्रयोग करते हैं। इसलिए यदि आप भी इनके करीबी हैं और चाहते हैं कि इनसे संबंध सदैव मधुर बने रहें, तो किसी भी स्थिति में इनसे गलत भाषा का प्रयोग ना करें और सम्मानित शब्दों का प्रयोग करें। दूसरा, धनु राशि और पीपल के वृक्ष का क्या संबंध है? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार द्वादश राशियों का आधिपत्य जिस प्रकार नवग्रहों को दिया गया है, उसी प्रकार पृथ्वी के ऊपर उपस्थित जीवित और मृत सभी प्रकार की चीज़ों का वर्गीकरण कर नवग्रहों को उनका अधिपति ग्रह बनाया गया है। धनु राशि और पीपल के वृक्ष के ऊपर बृहस्पति ग्रह का आधिपत्य आता है और इसी कारण से धनु राशि और पीपल के वृक्ष को आपस में जोड़कर देखा जाता है। पीपल का वृक्ष सभी जीवों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पीपल का वृक्ष सभी जीवों के कल्याणार्थ प्राण रक्षा के लिए प्राणदायक ऑक्सीजन का संचार बिना रुके व थके निरंतर करता रहता है। जिस प्रकार पीपल का वृक्ष सभी जीवों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उसी प्रकार धनु राशि में जन्मे लोग भी अपने परिवार, मित्रगणों और समाज के लिए ऑक्सीजन और प्रेम रूपी छाया से कम नहीं होते। छोटी उम्र से ही यह लोग अपने परिवार, मित्र और समाज का ध्यान रखते हैं और पूरी श्रद्धा के साथ सभी के हितों के लिए जीते हैं। यह लोग कभी भी भेदभाव की नीति का समर्थन नहीं करते। बृहस्पति ग्रह के प्रभाव के कारण यह लोग शुद्ध ज्ञान को प्राप्त करने के लिए सदैव तत्पर रहते हैं और अपने परिवार और समाज की सेवा में लिप्त रहते हैं। यह लोग स्वयं के हित को देखने से पहले औरों के हितों को सुरक्षित करने पर ध्यान देते हैं।
इन लोगों के मन में सदैव सभी लोगों को प्रसन्न और आत्मनिर्भर देखने की इच्छा रहती है और इस इच्छा की पूर्ति के लिए यह लोग अपना धन और बहुमूल्य समय देने में बिल्कुल नहीं हिचकिचाते। धनु राशि और पीपल के वृक्ष की समर्पण भावना और निष्पक्षता ही इन दोनों के बीच संबंध को दर्शाती है। तीसरा, धनु राशि के लोग कई लोगों को सुई की तरह क्यों चुभते हैं? धनु राशि सभी जीवों के कल्याण के लिए समर्पित होती है। घर परिवार हो, मित्रगण या फिर समाज, यह चाहते हैं कि सभी अपने अपने कर्तव्यों और उत्तरदायित्वों को ठीक से निभाएं और जीवन को खुशहाल और प्रगतिशील बनाने के लिए प्रयासरत रहें। यह लोग घर परिवार में सभी को उनके कर्तव्यों से भागते देख कड़ा रुख अपनाते हैं और सभी लोग नियम पूर्वक अपने काम करें, इसके लिए योजनाबद्ध तरीके से कार्य करते हैं। इनका नेतृत्व परिवार और समाज के लिए निसंकोच सही व बड़ी सफलता दिलाने वाला तो सिद्ध होता है, लेकिन फिर भी परिवार के कई लोग इनके नेतृत्व से परेशान हो उठते हैं और इनके द्वारा गलत चीज़ों पर लगाए गए बंधनों से मुक्त होने का प्रयास करने लगते हैं। यह द्विस्वभाव राशि हर प्रकार की राजनीति और रणनीति को समझती है और उससे निपटने के लिए पारंगत होती है और गलत मंशा रखने वालों को आसानी से परास्त कर देती है और इसी प्रकार की गतिविधियों के चलते कई लोगों की आंखों में यह सुई की तरह चुभने लगते हैं। हालांकि धनु राशि की चुभन उस सुई की तरह होती है जो फूलों को एक माला के रूप में पिरोकर एकजुट कर सुंदर रूप देती है। यह लोग नियम रूपी चुभन से परिवार के सभी लोगों को परिवार के हितों और सुरक्षा के प्रति सतर्क रखते हैं, जिसमें इनका अपना कोई निजी स्वार्थ नहीं होता। कई बार इनके कठोर नियमों और आचरण के कारण परिवार के कुछ लोग इनके ऊपर झूठे आरोप प्रत्यारोप लगाकर चालाकीवश इनको परिवार से दूर कर देते हैं। चालाकीवश इनके नेतृत्व से मुक्ति पाकर वह लोग स्वयं के पैरों पर कुल्हाड़ी मारते हैं और धीरे-धीरे परिवार के सभी लोग गलत निर्णय लेते हुए समाज में निंदा पाते हैं। इस राशि में जन्मे लोगों की असली कीमत तब ज्ञात होती है जब यह सबसे दूर हो जाते हैं। अगर आप लोग इनके परिवार का हिस्सा हैं, मित्र हैं, तो इनके इस पक्ष को गंभीरता से समझिए और उसके बाद इनसे अपने संबंध स्थापित कीजिए।
चौथा, धनु राशि के जातक घमंडी व अहंकारी होते हैं। क्या यह सच है? धनु राशि में जन्मे जातक को घमंडी व अहंकारी कहने वालों की संख्या बहुत अधिक है और यह वही लोग हैं जो इन्हें ढंग से जानते नहीं हैं। धनु राशि में जन्मे जातक की तुलना यदि नारियल से करी जाए तो बहुत ही सही होगा। जिस प्रकार नारियल के बाहर का खोल कठोर और कड़क होता है और अंदर से मुलायम और कोमल होता है, वैसे ही धनु राशि में जन्मे जातक भी होते हैं। यह द्विस्वभाव राशि कष्टों और समस्याओं को झेलते झेलते अपने चारों तरफ एक ऐसे सुरक्षा आवरण का निर्माण कर लेती है जिससे इनके कोमल मन को कोई भी ठेस ना पहुंचाए। ज़्यादातर जो लोग इनको घमंडी व अहंकारी बोलते हैं वे केवल इनके इस सुरक्षा आवरण को ही देख पाते हैं। धनु राशि में जन्मे जातक सदैव यही चाहते हैं कि जो लोग भी इनके पास आएं वो सच्चे व निष्पक्ष हों और कभी किसी भी तरीके से धोखा या विश्वासघात ना करें, और केवल इसलिए यह लोग बाहर से कठोर होने का दिखावा करते हैं। आप में से भी यदि कोई इनके इस पक्ष को समझ नहीं पाता तो इनको थोड़ा समय दीजिए, इनसे बातें कीजिए तो जल्दी ही आप इस बात से अवगत हो जाएंगे कि यह लोग काफ़ी व्यवहारिक हैं और घमंड और अहंकारी जैसे शब्द इनके लिए प्रयोग करना बिल्कुल गलत है। पांचवा, चमक धमक और दिखावा इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं। धनु राशि में जन्मे जातक पर बृहस्पति ग्रह का आधिपत्य होता है, जिस कारण से यह लोग सदैव बाहरी सुंदरता पर ध्यान देने से ज़्यादा भीतरी सुंदरता पर ध्यान केंद्रित करते हैं। हालांकि यह लोग समय के साथ चलते हुए समाज के हिसाब से वस्त्र, आभूषण और सभी सुविधा के साधनों का प्रयोग करते हैं, लेकिन कभी इन्हें हद से ज़्यादा प्राथमिकता नहीं देते। अत्यधिक चमक धमक और चकाचौंध से यह लोग अक्सर थोड़ी दूरी ही बनाकर रखते हैं। इस राशि के जातक धनवान होने के बाद भी सरल व सामान्य दिखना ही पसंद करते हैं। यह सदैव सही तरीके से धन अर्जित करने के पक्ष में रहते हैं और धन अर्जन के लिए योजनाएं भी बनाते हैं, लेकिन कभी अर्जित धन का दिखावा करने के पक्ष में नहीं रहते। यह यदि कभी किसी ज़रूरतमंद की मदद भी करते हैं तो इस प्रकार करते हैं जिससे किसी को पता ना चले। आप भी यदि इनके जीवन का हिस्सा हैं या बनने जा रहे हैं तो इनके इस पक्ष को समझिए और इनके सामने बिल्कुल वैसा ही व्यवहार कीजिए जैसे आप असलियत में हैं, वरना ये लोग अचानक से आपसे दूरियां बना सकते हैं। छठा, सावधान, यह एक खतरनाक शत्रु हैं।
धनु राशि का राशि चिन्ह अश्व मानव का है, जो कि हाथ में तीर लिए लक्ष्य भेदन के लिए तैयार प्रतीत होता है। राशि चिन्ह में धड़ से नीचे का हिस्सा ताकतवर अश्व का और धड़ से ऊपर का हिस्सा मनुष्य का होना, जो कि हाथ में प्राणघातक धनुष बाण लिए हुए है, यह प्रदर्शित करता है कि यह लोग अश्व जैसी शक्ति और स्फूर्ति रखते हैं और साथ में क्षत्रिय की बुद्धि भी इनके अंदर है, जो कि अपने शत्रु को परास्त करने के लिए पर्याप्त है। यह द्विस्वभाव राशि कभी तो बहुत सरल प्रतीत होती है, लेकिन जहां इन्हें विपक्ष की बात खटकी या फिर कहीं अन्याय होता दिखा तो इनके अंदर का क्षत्रिय अचानक अत्यंत क्रोधित होते हुए सबके सामने आ जाता है। धनु राशि सदैव सज्जन लोगों के साथ सज्जनता का बर्ताव रखती है और दुष्टों पर महाकाल बनकर टूटती है। इनके सरल व्यवहार के धोखे में रहकर इनके साथ कभी भी कोई गलत काम करने की कोशिश बिल्कुल ना करें, क्योंकि इनकी प्रतिक्रिया बहुत ही घातक सिद्ध होती है। यह लोग रोज रोज लड़ने में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं रखते, लेकिन जब भी लड़ते हैं तब शत्रु पक्ष की नींदें उड़ा देते हैं। इसलिए यदि आप भी इनके करीबी हैं या फिर इनसे शत्रुता मोल लेने की सोच रहे हैं तो सावधान हो जाइए और सोच समझकर निर्णय लें। सातवां, यह कभी किसी एक कार्य में अपने मन को स्थिर नहीं कर पाते। ऐसा क्यों? यह बात सत्य है कि धनु राशि के जातक कभी भी अपने मन को एक स्थान पर केंद्रित नहीं रख पाते और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मन के कारक चंद्रमा इनकी चंद्र कुंडली में अष्टम स्थान के स्वामी होते हैं। हालांकि अष्टम स्थान पर सूर्य और चंद्रमा दोषमुक्त रहते हैं, लेकिन फिर भी चंद्रमा के इस स्थान पर रहने से जातक लंबे समय तक अपने मन को एक स्थान पर एकाग्र नहीं कर पाते। धनु राशि ज्ञान के कारक बृहस्पति के आधिपत्य में आने वाली राशि है, जो कि ज्ञान विज्ञान के विस्तार के लिए निरंतर प्रयासरत रहती है। बृहस्पति ग्रह के कारण इनके स्वभाव में जिज्ञासा अधिक होती है और इसलिए यह लोग नई नई चीज़ों की जानकारियों को प्राप्त करने के लिए अधीर से रहते हैं। आप जितनी बार भी इनसे मिलेंगे, इनके पास आपको बताने के लिए एक नवीन और रोचक जानकारी होगी। इनकी जिज्ञासा और एकाग्रता किसी भी कार्य को इन्हें बहुत तेज़ी से सिखाती है और सीखने के पश्चात यह लोग उस कार्य से जल्दी ऊब जाते हैं और अपनी ज्ञान पिपासा को शांत करने के लिए किसी और चीज़ की जानकारी को लेने के लिए निकल पड़ते हैं।
एक खोजी के रूप में यदि इनके जीवन को देखा जाए तो यह सर्वोत्तम है, लेकिन भौतिक दृष्टिकोण से समझा जाए तो मन की अस्थिरता के चलते इनको काफ़ी वित्तीय घाटे उठाने पड़ते हैं। अगर आप धनु राशि के जातक के करीबी हैं तो आपको इनके इस पक्ष को समझकर भौतिक हानियों से इन्हें बचाने का प्रयास करना चाहिए। आठवां, इनके सामने घुमा फिराकर बात करने से बचें। धनु राशि में जन्मे लोग व्यवहारिक और बुद्धिमान होते हैं। यह लोग अपने आसपास के सभी लोगों के व्यवहार को इतनी बारीकी से परखते हैं कि शायद ही कोई और राशि इतना परखती हो। किसी व्यक्ति का इनके पास आना, किस प्रयोजन से आना है, यह लोग सरलता से भाप जाते हैं और व्यक्ति विशेष के बोलने से पहले ही उसके मन की बात को समझ जाते हैं। क्योंकि स्पष्टता इनका एक बड़ा गुण है, इसलिए यह लोग सदैव स्पष्ट बोलने और सुनने में यकीन रखते हैं। बातों का जाल बनाकर, घुमा फिराकर, कहानी बनाकर अपने पक्ष को समझाने वाले लोग इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। यह लोग अपने विचारों के प्रति बिल्कुल स्पष्ट होते हैं कि इन्हें करना क्या है, और ऐसी स्थिति में यदि आप इनके सामने गोल गोल बातें करेंगे तो यह लोग असहज महसूस करने लगते हैं, फिर विवाद की स्थिति उत्पन्न होने लगती है। इसलिए यदि आप इनके करीबी हैं तो इनके साथ सीधी बात करने की आदत बनाएं। ऐसा करने से आप इनके साथ अपने संबंधों को अच्छा बनाकर रख पाएंगे। नवा, धनु राशि के लोग झूठ बिल्कुल नहीं बोलते, क्या यह सच है? धनु राशि के जातकों को झूठ कहने और सुनने से बहुत नफरत होती है, लेकिन यह बात गलत है कि वह लोग झूठ बिल्कुल नहीं बोलते। पंचतत्वों से मिलकर बना हाड मांस का यह शरीर किसी भी राशि में ही उत्पन्न क्यों ना हुआ हो, वो पंचतत्वों के संयोजन से उत्पन्न विकारों से अछूता नहीं रह सकता। धनु राशि के ऊपर बृहस्पति ग्रह का अधिक प्रभाव रहता है, जिसके चलते यह लोग सत्य के समर्थक होते हैं और ज़्यादातर सत्य भाषण करते हैं। लेकिन जीवन में कई बार ऐसा समय भी आता है जब किसी के जीवन की रक्षा या सम्मान रक्षा के लिए असत्य को भी ग्रहण करना पड़ता है व बोलना पड़ता है। तब यह लोग असत्य बोलने में भी पीछे नहीं रहते। हालांकि बेफिजूल में झूठ बोलना इन्हें बिल्कुल पसंद नहीं होता और यह चाहते हैं कि इनके परिवार और मित्र मंडली के लोग भी किसी भी स्थिति में इनसे झूठ न बोलें। यदि आप इनके करीबी हैं और झूठ बोलकर या तथ्यों को घुमा फिराकर इनसे काम निकालने का प्रयास कर रहे हैं तो सावधान, आप इन्हें हमेशा के लिए खो सकते हैं।
किसी भी कार्य को करवाने के लिए यदि आपको इनकी सहमति या मदद चाहिए तो झूठ बोलने से ज़्यादा अच्छा है कि इनसे सीधा और सच्ची बात कहिए, शायद यह आपकी मदद कर दे। दसवां, इनके अपने लोग इनका जमकर शोषण करते हैं। अपने परिवार, मित्रों और समाज के लिए सभी तरीके से अच्छा सोचने और अच्छा करने के पश्चात भी बदले में कोई भी कभी भी इनके बारे में कुछ अच्छा करने की नहीं सोचता। यह लोग मानवता के खातिर गुपचुप सभी परेशानियों को झेलते हुए कभी भी शिकायत नहीं करते और अपने आसपास के सभी लोगों के शोषणों को भी झेलते हैं। इनका सबसे ज़्यादा शोषण इनके परिवार के लोग करते हैं। जीवन को लेकर इनकी सरलता एक बच्चे की तरह होती है जो किसी भी नकारात्मक सोच और व्यवहार को बहुत जल्दी भुला देते हैं, लेकिन फिर भी लोग इनकी बिल्कुल कदर नहीं करते। इनकी समझदारी ही इनकी सबसे बड़ी दुश्मन होती है। अक्सर इनकी समझदारी और मन के कोमल भावों को इनकी बेवकूफ़ी माना जाता है। जीवन में सभी के लिए यह लोग बहुत सकारात्मक सोच रखते हैं, लेकिन इस सकारात्मक सोच का फल इन्हें बुराई और धोखे के रूप में वापस मिलता है। सबके लिए अपनी क्षमताओं से अधिक करने के बाद भी सब लोगों के लिए यह बस कार्य सिद्धि का माध्यम बनकर रह जाते हैं। अगर आप धनु राशि के पारिवारिक सदस्य, मित्र या प्रेमी हैं तो इनके इस पक्ष को समझिए और कभी-कभी बिना मतलब के भी इनके हाल-चाल पूछ लिया करिए, शायद इन्हें अच्छा लगे। प्रिय मित्रों, हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी हमारे निरंतर कड़े ज्योतिषीय शोध पर आधारित है। हो सकता है इसमें कुछ चीज़ें रह गई हों जिसे आप सभी लोग अपने अनुभवों से पूर्ण कर सकते हैं। Bhagya Manthan के सभी दर्शकों और मुख्य रूप से धनु राशि और धनु राशि को जानने वाले लोगों से आग्रह है कि हमें अपने अपने अनुभव भेजें। हमें आपके कमेंट्स और ईमेल्स का इंतज़ार रहेगा। आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलेंगे Bhagya Manthan में। आपका जीवन शुभ व मंगलमय हो। नमो नारायण।